हेलो एवरीवन, मैं हूं सेली, वेलकम करती हूं Raahi Kitchen में। आज मैं बनाने जा रही हूं तुरई और मूंग की दाल की सब्ज़ी, जो खाने में बहुत ही टेस्टी लगता है और बनाना बहुत ही आसान है। गर्मियों में मिलने वाली सारी हरी सब्जियों में एक हरी सब्ज़ी ये भी शामिल है, जिसे हम तुरई के नाम से जानते हैं और इसके बहुत सारे फ़ायदे भी होते हैं। ये वाली सब्ज़ी बहुत ही जल्दी बन करके तैयार होती है और बहुत ही कम इंग्रेडिएंट्स में ये सब्ज़ी तैयार हो जाती है। और ये वाली सब्ज़ी हर किसी के लिए यूज़फुल साबित होता है, तो इसीलिए इसे एक बार आप भी ज़रूर ट्राई करके देखें। आप मेरे साथ वीडियो में बने रहें, स्टेप बाय स्टेप मैं बताती चलूँगी। अगर मेरी Recipe पसंद आए तो प्लीज़ लाइक करें, कमेंट करें और चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। तो फिर चलें बिना देर किए हुए बनाना शुरू करते हैं। तो मैंने यहाँ पे हाफ के जी तुरई ले ली हूँ। इसे हर जगह हर तरीके के अपने भाषाओं में बोले जाते हैं और जिसे मैं इसे छील करके छिलके हटा कर करके और इसे अच्छी तरीके से मैं वॉश कर ली हूँ। और अब एक तुरई लेंगे और इस तरीके से बीच में दो कट लगा देंगे और छोटे-छोटे टुकड़े में सारे तुरई को मैं काट लूँगी। तो इस तरीके से मैं काट रही हूँ। आप जिस तरीके से काटना चाहते हैं उस तरीके से आप काट लेंगे, लेकिन मैं इसे इसी तरीके से काट रही हूँ, बीच से कट लगा कर करके दो और इस तरीके से छोटे-छोटे क्यूब में मैं काट रही हूँ। और आप सभी को पता है कि तुरई के बहुत सारे फ़ायदे होते हैं और मूंग दाल के भी बहुत सारे फ़ायदे होते हैं, तो इसे आप अपनी डाइट में ज़रूर शामिल किया करें। इन सब्जियों को हमें डॉक्टर भी सलाह देते हैं कि आप अपनी डाइट में शामिल किया करें। तुरई और मूंग दाल की मैं एक ऐसी सब्ज़ी बनाऊंगी सूखी वाली की जो आप लंच में भी इसे दे सकते हैं। अभी यहाँ पे मैंने सारे तुरई को काट ली हूँ, इसे रखती हूँ दूसरी तरफ और आगे का प्रोसेस करते हैं। तो मैं यहाँ पे एक कप मूंग दाल ले ली हूँ और इसमें पानी डाल करके दो तीन वॉश कर लेंगे। मैं हाफ के जी तुरई के लिए एक कप मूंग दाल का इस्तेमाल कर रही हूँ। आप इसमें इसकी क्वांटिटी ज़्यादा या कम कर सकती हैं, लेकिन मैं बनाई थी तो ये मेरे लिए बिल्कुल परफेक्ट था। अपने हिसाब से जितना बनाना चाहें उतना ले लें। अब यहाँ पे मैं अच्छी तरह से वॉश कर ली हूँ मूंग दाल को। अब इसे रखती हूँ दूसरी तरफ और आगे बताते चलते हैं। और अब एक बड़े साइज़ के प्याज को छील करके वॉश करके मैं अच्छी तरीके से इसे चॉप कर रही हूँ। अब यहाँ पे ये प्याज चॉप हो चुकी है और अब एक बड़े साइज़ के टमाटर जिसे मैं चॉप कर ली हूँ। और अब एक कुकर लेंगे। ये Recipe मैं कुकर में बनाऊंगी। कुकर में बनाने से बहुत ही जल्दी बनकर के तैयार हो जाते हैं, तो इसीलिए मैं बिना देर किए हुए इसमें बनाना शुरू करते हैं। तो मैं यहाँ पे कटे हुए तुरई को डाल दी हूँ कुकर में और अब डालूंगी वॉश की हुई मूंग दाल, उसे भी मैं डाल दी हूँ। और अब इसमें डालेंगे चॉप की हुई प्याज और अब डालेंगे चॉप किए हुए टमाटर। और अब इसमें मैं दो हरी मिर्ची को बीच से कट लगा करके डाल रही हूँ। इस तरीके से बनाने से बहुत ही जल्दी बन करके तैयार भी हो जाते हैं और बहुत ही टेस्टी बनता है। तो आप एक बार ज़रूर ट्राई करके देखें। और मैं यहाँ पे इसी स्टेप पे वन टेबल स्पून लहसुन अदरक का पेस्ट वो डाल दी हूँ और हाफ टेबल स्पून हल्दी पाउडर डाल दी हूँ और टेस्ट के अकॉर्डिंग नमक डाल दें, जो कि यहाँ पे हाफ टेबल स्पून के करीब मैं नमक डाली हूँ। और हाफ टेबल स्पून धनिया पाउडर मैं वो डाल दी हूँ और एक तेज़ पत्ता वो डाल दें और कुछ साबुत मसाले खड़े वो डाल दें, जो कि मैं यहाँ पे दो लौंग और एक दालचीनी का टुकड़ा डाली हूँ। और मैं यहाँ पे टू टेबल स्पून के करीब मस्टर्ड ऑयल डाल रही हूँ और इसमें मैं एक कप के करीब पानी डाल दी हूँ। छोटे वाले कप से ज़्यादा पानी ना डालें क्योंकि तुरई खुद पानी रिलीज़ करता है, तो इसलिए मैं इतना पानी डाल दी हूँ कि ये अच्छी तरीके से दाल इसमें कुक हो जाए और इसे चला दें ताकि ये सारे सामान अच्छी तरीके से मिक्स हो जाएं। और फिर देर किस बात की, गैस का फ्लेम ऑन करें और कुकर डाल दें। कुकर डालने के बाद फुल फ्लेम पे मैं इसे तीन सीटी लूँगी। आपको जितना कुकर के हिसाब से लेना हो उस हिसाब से ले लें। किसी कुकर में जल्दी सीटी आती है और किसी कुकर में लेट से सीटी आती है। तो मैं यहाँ पे तीन सीटी फुल फ्लेम पे ली हूँ। अगर आप मीडियम फ्लेम पे लेना चाहते हैं तो इसमें पानी बहुत ही कम डालें। अब देखें तीन सीटी आ गई थी, मैंने गैस का फ्लेम ऑफ कर दी हूँ। और देखें अब यहाँ पे सारे सब्ज़ी अच्छी तरीके से गल गए हैं और थोड़ा इसमें पानी भी है, तो मुझे इतना ही इसकी कंसिस्टेंसी चाहिए थी इस स्टेप पे। फिर से क्या करेंगे कि गैस का फ्लेम ऑन करेंगे और कढ़ाई डाल देंगे। जैसे ही कढ़ाई गर्म हो जाए उसमें ऑयल डाल दें। मैं यहाँ पे मस्टर्ड ऑयल का इस्तेमाल कर रही हूँ, आप चाहें तो कोई सा भी कुकिंग ऑयल ले सकती हैं, जो कि मैं यहाँ पे हाफ कप के करीब ऑयल डाल दी हूँ और इसे हल्का गर्म होने दें। और जैसे ही ऑयल गर्म हो जाए वैसे ही मैं यहाँ पे सूखी दो लाल मिर्ची डाल दी हूँ, इसे सौटे होने दें। और जैसे ही ये सौटे हो जाए तो क्वार्टर टी स्पून से वन टेबल स्पून ज़ीरा डाल दें। और वो जब ज़ीरा चटक जाए तो फिर क्वार्टर टी स्पून से वन टेबल स्पून राई डाल दें और उसे भी सौटे होने दें। और एक पिंच हींग डाल दें, इसमें इसका फ्लेवर बहुत ही अच्छा आता है और हींग भी बहुत ही अच्छी चीज़ मानी जाती है। और आप चाहें तो इस स्टेप पे थोड़ा प्याज को भी ब्राउन कर सकते हैं, लेकिन मैं यहाँ पे प्याज को ब्राउन का इस्तेमाल नहीं कर रही हूँ। अब जैसे ही ये सब सौटे हो जाए तो बस कुकर की दाल इस कढ़ाई में डाल दें। कुकर से सब्ज़ी डालते समय गैस का फ्लेम लो कर दें ताकि ये इसके छींटे ऊपर की तरफ उड़ ना पाए। बहुत ही तेज़ रहता है और ये हाथों में लग सकते हैं। सब्ज़ी डालने के बाद गैस का फ्लेम मीडियम टू हाई कर दें और मीडियम टू हाई फ्लेम पे इसमें एक अच्छा सा बॉयल आने दें ताकि ये जो तड़के का फ्लेवर है वो सब्ज़ी में अच्छी तरीके से एब्जॉर्ब हो जाए। तो इसीलिए इसमें अच्छा सा बॉयल आने दें और ये जो थोड़े मोड़े पानी है वो भी ये जल जाएंगे तो अपनी कंसिस्टेंसी में आ जाएंगे। अगर आपको इससे थोड़ा पतला रखना है तो आप इस स्टेप पे बॉयल जैसे ही आ जाए तो आप गैस का फ्लेम ऑफ कर दें। और इसकी कंसिस्टेंसी थोड़ा थिक रखनी हो सब्ज़ी की तो थोड़ा इस वक्त गैस का फ्लेम मीडियम टू हाई करके आप पानी को अच्छी तरीके से जला दें। और इसी स्टेप पे मैं वन टेबल स्पून ज़ीरा भुना हुआ ज़ीरा जो होता है वो मैं डाल दी हूँ। इसमें इसका फ्लेवर बहुत अच्छा आता है। अगर आपके पास भुना हुआ ज़ीरा हो तो आप इसे ज़रूर डालें। अब इसमें बॉयल आ गया है। इस स्टेप पे आप नमक टेस्ट कर लें। अब मैं गैस का फ्लेम ऑफ कर दूंगी। ये थोड़ा ठंडा होने के बाद ये थिक हो जाएंगे। अब ये सब्ज़ी ठंडी हो गई है। मैं धनिया पत्ती डालना भूल गई थी तो मैं अभी डाल दी हूँ इस स्टेप पे। अब ये ठंडा हो गया, देखें थिक भी हो गया है। तो फिर बिना देर किए हुए चलें सर्व करते हैं। अगर आपने अब तक मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ जाकर सब्सक्राइब कर दें और लाइक भी करें। आपके एक लाइक से मुझे मोटिवेशन मिलती है। ये सब्ज़ी बड़े हो या बच्चे बड़े ही शौक से खाते हैं। इस तुरई का कलर थोड़ा डिसकलर हो गया है, इसीलिए इसमें थोड़ा दिखने में पता नहीं चल रहा है, लेकिन टेस्ट में भरपूर होगा। आप देख सकते हैं बहुत ही प्यारा कलर आया है और खुशबू भी बहुत ही अच्छी आ रही है। आप इसे रोटी हो या चावल हो, पराठे, किसी भी चीज़ के साथ ले सकते हैं। आप भी बनाएं, सबको खिलाएं। अपना ख्याल रखें। Bye bye.